मेरे भैया को मारने की सोच से ही तेरी जिंदगी उल्टी लटक गई है और तू मुझे धमकी दे रहा है। इस बार पैरों से लटका है तू, अगली बार गले से।
तू जितना आसान समझ रहा उतना आसान नहीं है। तूने गलती कर दी है साले। मेरे बारे में तू पूरी तरह नहीं जानता। ये मानव।
अब कुछ मत बोल। अपने बारे में मुझे बताकर और मेरे बारे में जानकर कोई रेस शुरू मत कर, क्योंकि रेस के घोड़ों पर लगाम लगी होती है, लेकिन मैं बेलगाम। पाप को मिटाने के लिए बुद्धम शरणम गच्छामि राह पर नहीं चल सकते। अब बस युद्धम शरणम गच्छामि। दादाजी ने एक सीख दी थी, लोगों तक नेक काम पहुंचने चाहिए। किसने किए ये जरूरी नहीं। बाय सर, आपके अगले कॉल का इंतजार रहेगा।
ये गवर्नमेंट का आदमी रिश्वत लेने आया है, है ना? चल भिखारी की तरह पैर पकड़, मोड़ बना तो दे भी दूंगा।
यही तो हमारे देश का प्रॉब्लम है। इशारों इशारों में जो कह रहा हूं वो कोई समझ ही नहीं पा रहा है। तुम्हें मेरी लैंग्वेज समझ में नहीं आई और ये बॉडी लैंग्वेज नहीं समझ रहा है। अब समझने समझाने का वक्त खत्म हो गया। दुनिया में एक कहावत है, धन दौलत शाश्वत नहीं, इंसान शाश्वत है। यहां इंसान मर रहा है लेकिन करेंसी कभी नहीं मरती। <laughs> मार्केट में चल रही है या कैटवॉक कर रही है?
दिखने में तो अच्छे घर के शरीफ लड़के लगते हो, पर बदतमीज हो। जब दोस्त ऐसे मवाली हो तो नीयत तो बिगड़ ही जाती है ना।
हाँ, तू ही संभाल उसको।
देखो, जब तुम साठ साल के हो जाओगे तब तुम याद करोगे कैसे कुछ हैंडसम लड़के तुम्हें पीछे से छेड़ा करते थे। अपनी कुछ मीठी यादों के बदले लड़कों से छेड़ने का हक मत छीनो। <laughs> जाओ जाओ, कॉलेज का टाइम हो गया।
जिसकी खिलौने वाली गन से फटती हो, गन का बिजनेस करेगा। कट पीस का बिजनेस करता हूँ सर जी, कपड़े काट काट के दिन काटता हूँ। करीना कट पीस, इसी नाम की दुकान है यमुना पर। आ जाओ एक दिन, अच्छी मलाई वाली चाय पिलाता हूँ आपको। तो जाओ।
चूतिया लिखा है क्या? हम्म।
पहली गलती तूने हाथ पकड़ के की, दूसरी हाथ उठाकर, तीसरी गलती करने की गलती मत करना, वरना इतना मारूंगा कि दर्द को भी समझ नहीं आएगा कि कौन से जख्म से बाहर निकलूं।
लेकर निकल अपने दोस्त को और दोबारा इस गली में कदम मत रखना।
रखूंगा, और जिस दिन रखूंगा जंगल यही होगा, लेकिन शेर बदलेगा।